फ्रेंड्स इन प्रीवियस वीडियो हमने देखा था चैनल ट्रांजिशन का केस, है ना। वहाँ पे कौन सा फ्लो था, वहाँ पे हमारा था सब क्रिटिकल फ्लो, ठीक है। Now we are going to deal with the same thing, है ना, बट हमारा फ्लो कैसा है अब यहाँ पे, फ्लो है हमारा सुपर क्रिटिकल। सुपर क्रिटिकल बोले तो तेज़ी से बह रहा है, है ना। सुपर क्रिटिकल से हम अभी तक ये समझते हैं जिसमें वेलोसिटी ज़्यादा होती है, जिसकी डेप्थ कम होती है, ठीक है। अभी तक हम इससे ये समझते आए, प्रीवियस वीडियोस आप लोगों ने देखे होंगे तो आइडिया लग गया होगा ये बात का, ठीक है। So here the condition is the same. यहाँ पे क्या है कि फ्लो सुपर क्रिटिकल है, this is the depth Y one, ये छोटी सी डेप्थ जो है this is Y one and this is the total energy E one at section one one, ठीक है। और सेकंड सेक्शन की हम बात करें तो यहाँ पे E one is equals to E two होता है, तो E one is equals to क्या होगा, delta Z plus E two. Delta Z क्या है, यहाँ से यहाँ तक की हम्प की हाइट है डेल्टा जेड, और बाकी की जो बची एनर्जी है ये हमारी ई टू है, यहाँ से यहाँ तक की, ठीक है। So E one is equals to delta Z plus E two. ये फंडा हम प्रीवियस उसमें भी डिस्कस कर चुके थे, तो आई होप आप लोग के ईजिली रिलेट कर पाए होंगे, ठीक। But here the flow condition is sub critical flow, ठीक है। सो जब हम हम्प की हाइट को बढ़ाते जाएँगे, हम्प की हाइट को बढ़ाते जाएँगे तो यहाँ पे ये पानी की डेप्थ में क्या वेरिएशन आएगा ये देखना है हमें, ठीक है। सो लेट्स सी, यहाँ पे हमने देखिए उस डायग्राम को यहाँ पे हमने थोड़ा सा ऐसे कर लिया है, इसको थोड़ा सा साइज इसका इंक्रीज कर लेते हैं, ठीक है। So as we increase the height of the hump, as we increase the height of the hump, अगर हम हम्प की हाइट को बढ़ाते जाएँ, है ना, this represents the height of the hump. अगर और हमने बात की है ये कौन सा फ्लो है, super critical flow. Super critical flow यानी क्रिटिकल डेप्थ से नीचे की बात करेंगे, पूरी इस पोर्शन की बात करेंगे, यहाँ की बात हम नहीं करेंगे, है ना, नीचे की बात करेंगे। तो सुपर क्रिटिकल फ्लो है यानी क्रिटिकल डेप्थ से नीचे क्या पूरे एरिया में ही हमारी पूरी कहानी घूमेगी, ठीक है, पूरी कहानी हमारी क्रिटिकल डेप्थ से नीचे ही घूमेगी। तो बात करते हैं कि as we increase the height of the hump, hump की हाइट बढ़ाते जाएँ, जैसे हम हम्प की हाइट बढ़ाते जाएँ, है ना, this is E one, this line represents the E one, ठीक है। हम्प की हाइट हम बढ़ाएँ तो हम क्या है इस तरफ शिफ्ट होगा, ठीक है। तो देखो पहले तो हम्प की हाइट के कारण जो एनर्जी मिल रही थी वो हमारी ये है, ठीक है, यहाँ पे डेल्टा जेड। अब अगर हम इसकी हाइट को बढ़ाते जाएँ, ठीक है, हम्म, एक सेकेंड, अब हम इसको बढ़ाते जाएँ, इसको थोड़ा सा यहाँ शिफ्ट करें तो देखो डेल्टा यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, यहाँ पे हमारी जो वाई टू है, है ना, जो हमारी हम्प की इंटरसेक्शन वाली लाइन है वो कर्व को जहाँ इंटरसेक्ट कर रही है वो हमारा वाई टू है दोस्तों, this is our Y two.
अब अगर हम फिर से देखो, फिर से अगर हम इसको यहाँ शिफ्ट करेंगे तो वाई टू जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है ना। देखो इसको हम फिर से यहाँ शिफ्ट करेंगे तो क्या है, देखो वाई टू पहले कहाँ था, वाई टू पहले ये था, अब हमने इसको हम्प की हाइट बढ़ा दी, यहाँ तक बढ़ा दी, तो हमारा वाई टू क्या हो गया, ये हो गया। ऐसे ही वाई टू मैक्सिमम कहाँ तक बढ़ेगा, मैक्सिमम हमारा वाई टू कहाँ तक बढ़ रहा है, देखो Y two maximum max to max कहाँ तक बढ़ेगा, max to max Y two हमारा यहाँ तक बढ़ सकता है दोस्तों, यहाँ तक, ठीक है। यहाँ तक वाई टू बढ़ के हमारा पहले ये था, फिर बढ़ बढ़ के वो हमारा वाई सी पे आ गया, ठीक है, है ना। कब आ गया, जब हमने डेल्टा जेड को यहाँ तक ला लिया, कहाँ तक, डेल्टा जेड मैक्सिमम तक। इससे बियॉन्ड अगर हम डेल्टा जेड को बढ़ाएंगे तो पॉसिबल है क्या भाई, देखो तुम ही देखो, इसके बियॉन्ड अगर हम डेल्टा जेड को बढ़ाएं, यहाँ तक लाया, यहाँ लाया, ठीक है, इसके बियॉन्ड हम बढ़ा सकते हैं क्या, इसके बियॉन्ड यहाँ तक आप डेल्टा जेड को बढ़ा सकते हो क्या, नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि कर्व और इस लाइन के बीच में कोई इंटरसेक्शन हो रहा है क्या। देखो जब ये लाइन हम यहाँ पर ड्रॉ कर रहे हैं तभी इंटरसेक्शन हो रहा है कर्व और लाइन के बीच में, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ से हमने, यहाँ से हमने यहाँ लाया, आगे लाया, आगे लाया, आगे लाया, कंटिन्यूसली जो है वाई हमारा बढ़ता जा रहा है, और वाई मैक्सिमम से मैक्सिमम कहाँ तक बढ़ेगा, वाई सी तक, क्योंकि इसके आगे हम बढ़ाएंगे अगर हम की हाइट, तो देखो यहाँ पे क्या है, कर्व और इस लाइन के बीच में कोई इंटरसेप्ट है क्या, कोई इंटरसेप्ट ही नहीं हो रहा है, है ना। सो there is no, एक नया कर्व ही हमें इसके लिए फिर चाहिए पड़ेगा, we need a new curve, है ना। तो यहाँ पे क्या है, सीन ऐसा बन रहा है कि भाई हमारा जो है डेल्टा जेड हम मैक्स से मैक्स कहाँ तक बढ़ा पा रहे हैं, जब हमारा वाई टू जो है वाई सी पे रीच कर रहा है, ठीक है, Y two will be equal to Y C. तो इसका मतलब क्या हुआ, जैसे ही हम हम्प की हाइट यहाँ पे बढ़ाएंगे, ये हम्प की हमने कुछ हाइट बढ़ाई तो वाई टू, हम्प की हमने हाइट बढ़ाई तो वाई टू बढ़ गया, हम्प की हमने हाइट बढ़ाई तो वाई टू बढ़ गया, और मैक्सिमम से मैक्सिमम वाई टू कहाँ तक गया, वाई सी तक गया। तो ये हम्प की तुमने हाइट बढ़ाई, ये वाई टू बढ़ गया, और हम्प की और हाइट बढ़ाई, वाई टू और बढ़ गया, और हम्प की हाइट बढ़ाई, वाई टू बढ़ गया, और वाई, अब अगर हम्प की हाइट तुमने मैक्सिमम कहाँ तक बढ़ा दी, डेल्टा जेड मैक्स तक, डेल्टा जेड मैक्स तक बोले तो यहाँ तक, जहाँ पे ये कर्व ख़त्म हो रहा है हमारा, है ना, कहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक दोस्तों देखो एक सेकेंड सेलेक्ट करके यहाँ तक, ठीक। डेल्टा जेड की हाइट तुमने कहाँ तक बढ़ा दी, यहाँ तक बढ़ा दी भाई, मैक्सिमम से मैक्सिमम डेल्टा जेड इतना कर सकते हो, इसके बियॉन्ड नहीं कर सकते हो। तो डेल्टा जेड जब तुम्हारा डेल्टा जेड मैक्स हो गया तो वाई टू क्या हो गया, वाई टू तुम्हारा हो गया वाई सी, मतलब वाई टू क्या हो गया, वाई सी, ये, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये फंडा I hope आप लोग को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो इसको हम लोग वो कर लेते हैं, ठीक है।
है ना, नोट कर, नोट डाउन कर लेते हैं सारी चीज़ों को, ठीक। तो देखो इसको सम अप करते हैं कि भाई जब आपने डेल्टा जेड बढ़ाया तो वाई टू बढ़ रहा है, डेल्टा जेड जैसे जैसे बढ़ा रहे हो, है ना, डेल्टा वाई पहले यहाँ पे था वाई वन, डेल्टा जेड की कोई वैल्यू पे वाई टू यहाँ पे था, डेल्टा जेड की किसी और वैल्यू पे वाई टू यहाँ पे आया, डेल्टा जेड की किसी और वैल्यू पे वाई यहाँ पे आया, उसके बाद मैक्सिमम वाई जो है वाई सी तक बढ़ गया हमारा, ठीक है, वाई सी तक वाई बढ़ गया। तो डेल्टा जेड जब डेल्टा जेड मैक्सिमम तुमने कर दिया, यहाँ तक डेल्टा जेड कर दिया, ठीक है, यहाँ तक तुमने डेल्टा जेड कर दिया, तो यहाँ पे वाई टू क्या हो गया, वाई टू क्या हो गया, वाई सी हो गया हमारा। तो Y two will be equal to Y C, ठीक है, जब डेल्टा जेड तुम्हारा डेल्टा जेड मैक्स हो गया। अब इसके बाद अगर तुम डेल्टा जेड बढ़ाने की कोशिश करोगे भाई, ठीक है, इसके बियॉन्ड मान लो तुमने डेल्टा जेड हम की हाइट कुछ इतनी ज़्यादा बढ़ा दी एकदम, ठीक है, इसके बियॉन्ड डेल्टा जेड बढ़ाने की कोशिश करोगे, ठीक है, जब तुमने डेल्टा जेड को इंक्रीज़ किया greater than delta Z max, तो वाई टू तब भी वाई सी ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा कि इसके बियॉन्ड तो कोई इंटरसेक्शन पॉसिबल ही नहीं है, तो वाई टू वाई सी पे ही रहेगा। पर अब तुम्हारा सीन चेंज हो जाएगा कहाँ पे, एट सेक्शन वन वन पे, इस सेक्शन पे सीन चेंज होने लगेगा। अब ये जो फ्लो डेप्थ है तुम्हारी, है ना, ये देखो, अब जो ये जो डेप्थ है, ये डेप्थ ऑफ फ्लो क्या हो जाएगी, ये रिड्यूस हो जाएगी और, ठीक है। So Y one will be become Y one dash, Y one जो होगा हमारा वाई वन डैश बन जाएगा, where Y one dash is less than Y one, Y one will become Y one dash where Y one dash is less than Y one. इसका मतलब क्या है, देखो ये तुम्हारी वाई वन थी, ये थी अपनी वाई वन, तो अब इसके बियॉन्ड जब तुम डेल्टा जेड मैक्स के बियॉन्ड अगर ये इसको बढ़ाओगे तो यहाँ पे तुम्हारे सेक्शन वन वन पे जो फ्लो है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। वाई टू तो अभी भी वाई सी पे ही रहेगा, ठीक है, तो सेक्शन वन वन पे तुम्हारा फ्लो चेंज हो जाएगा। अब ये जो वाई वन था ये घट जाएगा और क्या हो जाएगा, वाई वन डैश हो जाएगा, और जो कि वाई वन डैश जो है वो छो-, छोटा रहेगा वाई वन से, वाई वन डैश जो है वो छोटा रहेगा वाई वन से। I hope clear समझ में आया होगा भाई, है ना। बहुत डिटेल में हम लोगों ने एक एक चीज़ बहुत क्लियरली क्लियर मतलब करके ही समझ रहे हैं, ठीक है। तो अगर इसके बियॉन्ड जब तुम बढ़ाओगे तो वाई वन डैश जो होगा वो वाई टू वाई वन से छोटा रहेगा, ठीक है। Y one will be smaller than Y one dash. और यही अगर हम सब क्रिटिकल में देखते हैं, सब क्रिटिकल में अगर हम, है ना, डेल्टा जेड मैक्स से बियॉन्ड बढ़ाते तो वाई वन जो होगा वो greater than Y one, Y one dash जो होगा वो ग्रेटर देन वाई वन आएगा, ठीक है। वहाँ पे बढ़ेगी, जैसे यहाँ पे फ्लो डेप्थ जो है वो कम होगी, फ्लो डेप्थ कम होगी, और वो इनिशियल केस में सब क्रिटिकल फ्लो के केस में फ्लो डेप्थ जो है वो वैसे ही ज़्यादा रहती है, और उसके बाद और भी बढ़ाते हैं तो वो बढ़ती है, ठीक है।
So will see that again, है ना। अभी यहाँ पे रिलेट करते हैं। तो ये आप लोग क्या है, आप लोग के समझ में आ गया होगा फंडा, ठीक है। तो अब जब वाई वन जो है, है ना, वाई वन डैश हो जाएगा which is less than Y one, और हमारा जो यहाँ पे क्या हो गया, वाई टू क्या हो गया, वाई सी के बराबर हो गया, वाई टू वाई सी के बराबर हो गया, तो ई टू क्या हो जाएगा, ई टू क्या हो जाएगा, ई सी हो जाएगा। देखो ई टू यहाँ पे ई टू था, यहाँ पे ई टू था, यहाँ पे जो ई टू की वैल्यू आएगी ये जो होगी, यहाँ पे जो एनर्जी की वैल्यू मिलेगी हमें, ठीक है, जो इस कर्व में करस्पॉन्डिंग जो हमें एनर्जी की वैल्यू मिलेगी इस पॉइंट पे, ये क्या हो जाएगी, ये हमारी ई सी हो जाएगी ना, क्रिटिकल एनर्जी। तो वाई टू क्या, ई टू क्या हो जाएगा, E two will be equal to E C, ठीक है, जब हमारा delta Z delta Z max हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें ये सिंपल सी इक्वेशन क्या बन जाएगी हमारी, E one is equals to E two plus delta Z हमारी क्या बन जाएगी, E one is equals to E two क्या हो गया, ई सी हो गया, प्लस डेल्टा जेड जो है वो मैक्सिमम डेल्टा जेड हमारा हमें मिल गया, ठीक है। तो ये इक्वेशन हमें मिलेगी। यहाँ से हम डेल्टा जेड मैक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। डेल्टा जेड मैक्स क्या हो जाएगा, E one minus E C, तो वही हमने लिख दिया। और क्रिटिकल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, ई सी का फॉर्मूला क्या होता है भाई, ई सी का फॉर्मूला होता है three by two Y C, तो three by two Y C यहाँ पे हमने लिख दिया है, डेल्टा जेड का हमें फॉर्मूला मिल गया, ठीक है। तो I hope आप लोगों के क्लियरली सारी बातें समझ में आ गई होंगी। बहुत अच्छे से हमने कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया है। एक बार फिर से देखो, डायग्राम से रिलेट करोगे इजीली क्लियर हो जाएंगी, बस थोड़ा सा दिमाग ध्यान से लगाने की ज़रूरत है यहाँ पे दोस्तों, है ना। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर समझ में आया है तो लाइक ज़रूर करो भाई, शेयर भी कर दो यार, है ना।